Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. So guys, आज के इस वीडियो में हम सबसे पहले रिजल्ट के बारे में बात करेंगे और उसके बाद हम बाकी सारे कोर्सेज के latest Update के बारे में बात करेंगे। तो गाइस, इस वीडियो को आप सभी फुल और लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर लेना जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। तो चलिए गाइस, फिर आज की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहले बात कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में। तो देखिए, ccs university की तरफ से एलएलबी, एक सेकंड मैं कलर चेंज कर लेती हूँ। हाँ, तो देखिए, ccs university की तरफ से एलएलबी के फोर्थ सेमेस्टर का Result जारी कर दिया गया है। आप लोग ccs university की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। अब गाइस बात कर लेते हैं फ्री लैपटॉप और टैबलेट स्कीम के बारे में। तो देखिए, गाजियाबाद का जो एमएमएच कॉलेज है उसने एक लिंक एक्टिवेट किया है, एक लिंक आप लोगों के साथ शेयर किया है जहां पर जाकर आप लोगों को फ्री लैपटॉप, टैबलेट और स्मार्टफोन के लिए फॉर्म फिल करना है। लेकिन ये जो फॉर्म है वो सिर्फ और सिर्फ एमएमएच कॉलेज के स्टूडेंट्स को फिल करने हैं और किसी कॉलेज के स्टूडेंट्स को फिल नहीं करने हैं। वैसे तो ये काम वहाँ के कॉलेज के टीचर्स का था, लेकिन उन्होंने अपने काम में सुविधा करने के लिए, अपने आप काम से बचने के लिए ये एक जो लिंक है वो एक्टिवेट कर दिया है, जहाँ पर आप लोगों को फ्री लैपटॉप या टैबलेट से रिलेटेड फॉर्म मिलेगा, उसको स्टूडेंट्स को खुद जाकर फिल करना है। ये सिर्फ और सिर्फ एमएमएच कॉलेज के स्टूडेंट के लिए है और किसी और के लिए नहीं है। और अगर इसी तरीके से ccs university की ccs university के किसी और कॉलेज ने ऐसा कोई लिंक एक्टिवेट किया है तो उस कॉलेज के स्टूडेंट को भी इसी तरीके से उस लिंक पर जाकर अपना फॉर्म फिल करना है। ठीक है गाइज, ये वाला नोटिस b.ped के न्यू सेशन के एडमिशन से रिलेटेड है। यहाँ पर ये बताया गया है कि आप लोगों के एडमिशन से पहले का जो प्रोसेस है वो सारा कंप्लीट हो चुका है और अब आप लोगों के एडमिशन के लिए जो भी स्टूडेंट सिलेक्ट किए गए हैं उनकी ये लिस्ट जारी कर दी गई है। इस लिस्ट में जिन स्टूडेंट का नाम है केवल उन्हीं को ही एडमिशन दिया जाएगा b.ped सेशन 21-22 के लिए। इसके अलावा कोई अभ्यर्थी अगर किसी भी तरीके से एडमिशन ले लेता है तो उसका एडमिशन जो है वो अवैध है, माननीय नहीं होगा। अब आप लोगों का यहाँ पर टाइम देख लेते हैं कि एडमिशन का टाइम आपसे कब, आपको कब से कब तक का दिया गया है। तो 15 से लेकर 27 तारीख तक आप अपना एडमिशन करा सकते हैं, जो भी स्टूडेंट, जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं। ठीक है, फर्स्ट ईयर की फीस जो है वो ऑलमोस्ट 60,000 है और सेकंड ईयर की फीस 57,370 रुपीज है। और इसी के साथ आप लोगों को अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लेकर जाने हैं एडमिशन के टाइम पर। सो ये आपकी टाइमिंग है एडमिशन लेने की, आप लोग टाइम से अपना एडमिशन ले लीजिएगा। उन्हीं बच्चों को एडमिशन मिलेगा जिनका इस लिस्ट में नाम है।
ये जो स्टूडेंट की लिस्ट है वो आप लोगों को teaching & learning के इंस्टा एंड फेसबुक के पेज पर मिल जाएगी, तो आप सभी वहाँ जाकर ये लिस्ट पूरी देख सकते हैं। दोनों का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। गाइज ये वाला हमारा जो नोटिस है वो M.PEd के न्यू सेशन के एडमिशन से रिलेटेड है। B.PEd की तरह ही यहाँ पर भी नीचे जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी लिस्ट दी गई है। इस लिस्ट के अलावा अगर और कोई कैंडिडेट एडमिशन ले लेता है M.PEd में तो उसका एडमिशन माननीय नहीं होगा, ठीक है। सेम अब वही चीज़ है कि आप लोगों को एडमिशन के लिए यहाँ पर बारह, 15 से लेकर 27 तारीख तक का वक्त दिया गया है। इस तारीख के बीच में आप अपना एडमिशन जाकर ले सकते हैं और सारे डॉक्यूमेंट्स आप अपने ले जाइएगा और फीस सबमिट कर कर अपना एडमिशन जो है वो सुनिश्चित कर लेना। सिर्फ एडमिशन उन्हीं बच्चों को मिलेगा जो इस लिस्ट में, जिनका इस लिस्ट में नाम है, ठीक है। M.PEd की फर्स्ट ईयर की फीस ऑलमोस्ट 70,000 है और M.PEd की सेकेंड ईयर की फीस वो 67,370 रुपीज़ है। गाइस ये थोड़ा सा ब्लर है, वैसे तो मुझे लगता है 6 ही होगा, लेकिन ये ब्लर होने की वजह से थोड़ा बहुत 5 सा भी कुछ दिख रहा है, तो आप लोग देख लीजिएगा। मेरे अकॉर्डिंग ये 67,000 ही लिखा है, ठीक है। बाकी सारे रूल वही B.PEd की तरह ही है, उस, उसी की तरह सारे रूल्स यहाँ पर फॉलो हो रहे हैं, कुछ भी अलग नहीं है। ये वाली लिस्ट भी आप लोगों को teaching & learning के इंस्टा एंड फेसबुक के पेज पर मिल जाएगी और दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां जाकर अच्छे से अपने नेम को सर्च कर सकते हैं। ये नोटिस गाइज M.Ed की न्यू सेशन के जो एडमिशन है उनकी काउंसलिंग से रिलेटेड है। यहाँ पर आप लोगों के काउंसलिंग का प्रोसेस पूरा बताया गया है, ठीक है। काउंसलिंग के वक्त आप लोगों के, अ, जो आपने एंट्रेंस एग्जाम पास किया है उसके अंक जुड़ेंगे और जो आपका एकेडमिक स्कोर है उसके अंक जुड़ेंगे और फिर जो टोटल आपके मार्क्स होंगे उसके आधार पर काउंसलिंग आप लोगों की की जाएगी। जो अन्य राज्य से स्टूडेंट है उनकी 246 से 223 तक मार्क्स पर काउंसलिंग की जाएगी। सामान्य वर्ग की 245 लिखा है, ये 6 लिखा है, समझ नहीं आ रहा, ये थोड़ा ब्लर है। और लास्ट जो है वो प्राप्तांक 223 तक काउंसलिंग की जाएगी। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के जो स्टूडेंट है उनकी 178 से 159 तक काउंसलिंग होगी। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए ट्रिपल टू से लेकर 215 तक मार्क्स यहाँ पर दिए गए हैं। अनुसूचित जाति के लिए 213 से 200 तक दिए गए हैं। अनुसूचित जनजाति के लिए 176 है और, अ, विकलांग के लिए 100 अंक यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पर आप लोगों की काउंसलिंग जो है वो की जाएगी। काउंसलिंग के लिए आप लोगों को काउंसलिंग में क्या करना है, अ, अनरोल होना है। देखिए यहाँ पर आप लोगों के 5 चरण दिए गए हैं काउंसलिंग के। पहले चरण में आप लोगों को ccs university की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और काउंसलिंग में अपना रजिस्ट्रेशन करना है, जिसकी फीस है 700 रुपये। ये आप लोगों को रिफंड नहीं किए जाएंगे बाद में। फिर सेकंड, अ, स्टेज पर आप लोगों को अपने लिए कॉलेज चूज करना है। आप लोग 8 कॉलेज अपने लिए चूज कर सकते हैं। फिर थर्ड स्टेज पे आप लोगों को कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। फिर फोर्थ स्टेज पे आप लोगों को जो कॉलेज अलॉट किया है उसमें अपने ऑफर लेटर को डाउनलोड कर कर जाना है और अपना प्रवेश ले लेना है, ठीक है। ये जो फोर्थ स्टेप थे वो आपके लिए थे। नंबर फाइव का जो स्टेप है वो आपके लिए नहीं है, वो कॉलेज के लिए है। इसमें ये बताया गया है कि यूनिवर्सिटी में कॉलेजों को जितने भी एडमिशन उनके कॉलेज में एमएड में हुए हैं 25 तारीख तक सारे ही वहाँ पर उन्हें बताने हैं, कंफर्म करने हैं कि कितने एडमिशन 25 तारीख तक उनके कॉलेज में हुए हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब कॉलेज वालों को 25 तारीख तक यूनिवर्सिटी में सारे एडमिशन कंफर्म करने हैं, वेरीफाई करने हैं, तो आप लोगों का जो फर्स्ट काउंसलिंग है वो 25 तारीख से पहले पहले कंप्लीट कर ली जाएगी। 25 तारीख तक आप लोगों की काउंसलिंग भी हो जाएगी और आप लोगों को अपने अलॉटेड कॉलेज में एडमिशन भी ले लेना है जाके, क्योंकि 25 तारीख तक उन लोगों को, कॉलेज वालों को अपने यूनिवर्सिटी में आप सबका एडमिशन वेरीफाई कराना है, ठीक है। तो ये आप लोगों का काउंसलिंग का कुछ प्रोसेस रहेगा। देखिए लास्ट में यहाँ पर यह बताया गया है कि जिन स्टूडेंट को फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज मिल जाता है वो स्टूडेंट फिर सेकंड काउंसलिंग या उसके आगे जो भी काउंसलिंग होगी उसमें शामिल ना हो। तो गाइज यही कुछ अपडेट थी आप लोगों के अलग अलग कोर्सेज से रिलेटेड जो मैंने यहाँ पर आप लोगों को सब कुछ शेयर कर दी है। अब आज की इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। सो तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।